हाँ जी, hello everyone, very good morning. आप सभी का स्वागत है current affairs क्लास में बाय कीर्ति पांडे, जो रोज होता है सुबह आठ बजे। और यहाँ पर सिर्फ नए current affairs नहीं पढ़ते हैं हम लोग, डेली current affairs तो पढ़ते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ पुराने current affairs का रिवीजन भी करते हैं। तो आप लोगों से एक वादा किया गया था कि हम इस क्लास में अगर आप रेगुलर भी रहते हैं, मतलब जैसे जनरली तुम लोग को टेंशन होता है यार मैम आज से current affairs पढ़ना शुरू किए हैं, कैसे याद होगा इतना पुराना current affairs. सही बात है, कैसे याद होगा। तो याद करने के लिए हम है ना, तो कल यानी कि सैटरडे को जो पहला चीज़ मैंने आपके लिए प्रिपेयर किया है वो उन बच्चों के लिए जिनका एग्ज़ाम इस महीने है, फरवरी में है। तो फरवरी में तीन महीने का current affairs बहुत ज़रूरी होगा, है ना। फरवरी में जो पहला तीन महीना है उसके current affairs आपको बहुत ज़रूरी होंगे, और वो महीने हैं कि आपको नवंबर, दिसंबर और जनवरी के current affairs बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है। नवंबर, दिसंबर और जनवरी के current affairs. तो जो भी बच्चे जिनका एग्ज़ाम है फरवरी में, उनके लिए कल सुबह आठ बजे, कल आठ बजे सुबह, कल क्या है, चार फरवरी है, चार फरवरी को सैटरडे है, तो मैं आपके लिए चार फरवरी को आठ बजे सुबह नवंबर, दिसंबर और जनवरी के current affairs का आपका रिवीजन करवा दूंगी, ठीक है। पहला चीज अंडरस्टूड। उसके बाद फिर पुराने तीन महीने जो आपके रहेंगे, यानी अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, और ऐसे करके हम लोग पुराने current affairs का रिवीजन कर लेंगे। तो प्लीज़ आप लोग ध्यान से आइएगा। अनिकेत यादव कल बहुत परेशान थे, है ना, तो वो बहुत परेशान थे current affairs को लेकर। तो कल ये तीन महीने को पहले हम लोग कवर करते हैं, उसके बाद हम लोग आगे की चीज़ों को देखेंगे, ठीक है। चले, तो सबसे पहले हम क्या करें, सबसे पहले हम लोग अब आज जो है पहले उसको ध्यान से देखो। आज मेरे पास पचास क्वेश्चन है और ये पचास क्वेश्चन आपके फरवरी मंथ के क्वेश्चन है, तो प्लीज़ आप इसको ध्यान से देखिएगा और आंसर बताइएगा। कौन सा ऐसा शहर है जो आंध्र प्रदेश की नई राजधानी बन गया है, ठीक है। तो यहाँ पे विजयवाड़ा, गुंटूर, कुरनूल और विशाखापट्टनम, इस तरह से चार ऑप्शन है। तो पहला सवाल जो है, पहला सवाल जो है वो है विशाखापट्टनम, है ना। Um, क्या हुआ ऋतिक, ऋतिक क्या हो गया तुमको, कहाँ जा रहे हो, कहाँ चले सुबह सुबह, ठीक है। चलिए, तो विशाखापट्टनम इसका आंसर है। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर का नाम क्या है, जगमोहन रेड्डी। जगमोहन रेड्डी ने अनाउंस किया है कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को कि विशाखापट्टनम नया कैपिटल हो जाएगा, ठीक है। और अमरावती अभी तक कैपिटल था। देखिए सबसे पहले तो आपको पता है कि हैदराबाद कैपिटल था, लेकिन दो हज़ार चौदह में जब तेलंगाना अलग हुआ तो अमरावती को कैपिटल बना दिया गया आंध्र प्रदेश का दो हज़ार पंद्रह में, ठीक है। तो उस समय चंद्रा चंद्रा बाबू नायडू जो जो थे वो उनकी गवर्नमेंट थी। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ कि जगन जगन मोहन रेड्डी आ गए, जगन मोहन रेड्डी आ गए, फिर सेपरेशन हो गया आंध्रा का और तेलंगाना का, हैदराबाद को कैपिटल बना दिया गया था कॉमन, ठीक है। उसके बाद हैदराबाद कैपिटल किसका बन गया? तेलंगाना का। अब आंध्र प्रदेश जो है उनका अब से नया कैपिटल क्या हो गया है, है ना, अब से नया कैपिटल क्या हो गया है? विशाखापट्टनम, ठीक है। चलिए पहला सवाल क्लियर हो गया। अगला सवाल है कि एज पर एशे, ठीक है, ए I S H E, इस रिपोर्ट के अनुसार, मैं दो मिनट लेट हो चुका हूँ, दो मिनट में बेटा एक क्वेश्चन हो गया हमारा। इस रिपोर्ट के अनुसार पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा स्टेट है इंडिया में, इस रिपोर्ट के अनुसार पूछा जा रहा है कि इंडिया में कौन सा ऐसा स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा, सबसे अधिक नंबर ऑफ कॉलेजेस हैं, सबसे ज़्यादा कॉलेज कौन सा है। डाई यूरिनल टाइड होते हैं जो पूरे दिन में दो बार टाइड आते हैं, ठीक है। तो डाई यूरिनल टेम्परेचर रेंज, पूरे दिन में टेम्परेचर कितना वैरी करता है, उसी तरह से टाइड होता है, नीप टाइड होता है, स्प्रिंग टाइड होता है, बहुत ज़्यादा हुआ तो स्प्रिंग टाइड, कम हुआ तो नीप टाइड, ठीक है। चलें, तो इस तरह के कंसेप्ट जो है वो हम पढ़ाते रहते हैं आप लोगों को, आप लोगों को पता ही है ज्योग्राफी क्लास में। हाँ जी, तो सबसे ज़्यादा कॉलेज जो है ये उत्तर प्रदेश में, महाराष्ट्र में नहीं है, बहुत लोग बच्चा महाराष्ट्र कह रहा है। देखो तो यहाँ पे union minister education of education एक रिपोर्ट लेकर आया है और ये रिपोर्ट रिलीज किया गया है all India survey higher higher education, ठीक है। तो आसे all India survey higher education ये रिपोर्ट कहता है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ कॉलेज है, उसके बाद महाराष्ट्र में, उसके बाद कर्नाटका में आठ हज़ार एक सौ चौदह कॉलेज है भाई उत्तर प्रदेश में, और बत्तीस कॉलेज पर वन लाख पॉपुलेशन। तो यहाँ पर बत्तीस कॉलेज है एक लाख पॉपुलेशन के अंदर, और महाराष्ट्र जो है वहाँ पे सेकंड में है, लेकिन सेकंड में देखिए नंबर ऑलमोस्ट आधा है, ठीक है, चार हज़ार पाँच सौ बत्तीस कॉलेज है और चौंतीस कॉलेज है इसका as per as per one lakh population, क्योंकि आपको पता है यूपी यूपी का पॉपुलेशन ऐसे भी ज़्यादा है। चले next, life time achievement award by India U K achievers honour, ठीक है। तो इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर, यहाँ पर जो अचीवर हैं उनको सम्मान दिया गया है, इंडिया यूके के अचीवर ऑनर को सम्मान दिया गया है। तो आपने बताना है किसको सम्मान दिया गया है, तो सम्मान किसको दिया गया है? डॉक्टर मनमोहन सिंह, ठीक है। तो हमारे फॉर्मर प्रधानमंत्री जी जो हैं उनको, डॉक्टर मनमोहन सिंह को लाइफ टाइम अचीवमेंट, अभी सारे नए क्वेश्चन हैं पचास, तो प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा, ठीक है।
तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है India U K achiever honours in London. और ये अवार्ड जो है ये इनके कंट्रीब्यूशन जो कि आर्थिक और राजनीतिक लाइफ इनका रहा उस पे दिया गया है। और ये कहाँ पे, तो ये दिल्ली में दिया गया उनको, National Indian Students and Alumni Union N I S A U U K, यानी कि वो वहाँ से पढ़े थे तो इसीलिए वो वहाँ के क्या हो गए, एलुमनी हो गए, ठीक है। एलुमनी, जैसे आप जिस कॉलेज से पढ़े होंगे वहाँ पे जब आप बहुत बड़े सुपरस्टार बन जाएंगे, यानी बहुत बड़े आदमी बन जाएंगे, तो आपको वहाँ बुलाया जाएगा कि एलुमनी है, आइए पढ़, मतलब इस टाइप से, ठीक है। तो लिविंग लेजेंड है, लिविंग लेजेंड है, उन लोगों को भी अवार्ड दिया गया है। अगला सवाल देखेंगे, या या सो, या या सो, या या सो जो है ये प्रॉस्पर्ड बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज बन चुका है। तो आपने बताना है कि ये जो या या सो है ये प्रॉस्पर्ड बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज बना है, ये कहाँ पर बनाया गया है, ये कहाँ पर बनाया गया है या या सो को? हाँ जी, तो ये बनाया गया है कहाँ पे, तो लद्दाख में। लद्दाख में या या सो एक लेक है, या या सो एक लेक है लद्दाख में, है ना। और हाँ बिल्कुल सी सी आर पी एफ के लिए भी एक क्लास है, बिल्कुल head constable ministerial question paper भी है मैम, बिल्कुल बिल्कुल। तो या या सो लेक है लद्दाख में और ये प्रॉस्पर्ड बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज लेक है। और ये कहाँ पे, तो under biodiversity biological diversity act के तहत या या सो को यहाँ पर नोन एज बर्ड पैराडाइज, बहुत सारी चिड़ियाँ आती हैं यहाँ पे इस एल्टीट्यूड में, और चार हज़ार आठ सौ बीस मीटर ये ऊंचा है। यहाँ पे बहुत सारी चिड़िया आती है, खासकर कौन सी आती है, तो काला रंग का जिसका गला होता है, ब्लैक नेक्ड क्रेन, ठीक है, तो सारस चिड़िया यहाँ पर आती है। नेक्स्ट सवाल है कि बायो एशिया दो हज़ार तेईस की बात चल रही है और इंडिया के साथ किस कंट्री ने पार्टनरशिप किया है, तो क्या ये आयरलैंड है, यू के है, नीदरलैंड्स है या फिर आपका डेनमार्क है, ठीक है। तो चलें, तो यहाँ पे बायो एशिया के बारे में यूनाइटेड किंगडम आ चुका है, ग्लोबल बिजनेस बनाया है बायो एशिया को, और यूनाइटेड किंगडम ने ये हमारा एज इट्स पार्टनर कंट्री, तो ये पार्टनर कंट्री बन गया है twentieth edition of largest event. तो ये एशिया के लिए, एशिया में नहीं है ना, ये यूरोप में है, लेकिन ये बायो एशिया के लिए क्या बना है, पार्टनर कंपनी बन, पार्टनर कंट्री बना है। और एडवांसिंग फॉर वन, तो shaping the next generation of humanised health health care. One का मतलब होता है वन हेल्थ, है ना, एन का मतलब होता है नेक्स्ट जनरेशन हेल्थ, और ई का मतलब होता है इक्विटी। इक्विटी यानी कि बराबरी में नेक्स्ट जनरेशन को बराबर हेल्थ मिलेगा एशिया में। इसके लिए कौन सा कंट्री आया है अपने बीसवें संस्करण में, तो बीसवां संस्करण में पार्टनर कंट्री बना है यूनाइटेड किंगडम। चले नेक्स्ट सवाल है, नेक्स्ट सवाल है हाँ जी, वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। बहुत अच्छा, बहुत बच्चे आज आए हैं क्लास में। जो बच्चे नए हैं, पहली बार आए हैं, हम आपको बता दें कि अगर आज से भी आप संकल्प लेते हैं, पुराना जो हुआ वो छोड़ो, आज से भी आप सोचते हैं कि मैम मुझे ना current affairs पढ़ना है और मैं चाहता हूं कि मैं रेगुलर रहूं और मेरे current affairs हो जाएं, तो बिल्कुल पटना हाई कोर्ट के लिए भी है। तो आप आज से रेगुलरली इस क्लास को देख के सुबह आठ से नौ अपने सारे current affairs रिवाइज कर सकते हैं। कल सैटरडे को हम पुराने रिवाइज करवाते हैं, तो तीन महीने के current affairs सबसे पहले कल हम आपको करवाने वाले हैं। और हाँ, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है जब हम हैं साथ। ठीक, चलेंगे। Who has acquired the strategic Israeli port of Haifa Haifa for U S dollar one point two billion? तो देखिएगा, इजराइल में एक पोर्ट है और भारत का एक कंपनी है जिसका नाम है अडानी ग्रुप्स। अभी बड़ा न्यूज़ में चल रहा है, एक नया टर्म आया है, ट्रेडिंग लोग करते हैं, तो मान लीजिए कि हम स्टॉक खरीदें और उसका दाम बहुत बढ़ते जा रहा है तो हमको फ़ायदा हो रहा है। लेकिन एक अलग टाइप का ट्रेडिंग चल रहा है जिसमें हम स्टॉक खरीदें और जितना दाम घटेगा उतना ज़्यादा हमको, मतलब हम आ, सोचे हैं कि ये इसका दाम घटने वाला है और हम बोल रहे हैं कि हाँ इसका दाम घटने वाला है, सट्टा लगा दिया हम, और अब वो जितना दाम बढ़ेगा उतना गुना हमको नुकसान होने वाला है। इस टाइप का एक ट्रेडिंग है, आपको समझाएंगे किसी दिन अस्थिर से बैठ के, आज पढ़ लेते हैं पहले, यहाँ से उतना सवाल आएगा नहीं। तो अडानी ग्रुप के चेयरमैन हैं गौतम अडानी और बेंजामिन नेतन्याहू जो हैं वो इसराइल के पी एम है। बहुत अच्छा रिश्ता है हमारा इनसे। और हाइफा पोर्ट जो है वो इसराइल का सेकंड में सबसे बड़ा पोर्ट है और अडानी ग्रुप ने इसको खरीद लिया है। चलिए, जी ट्वेंटी का एजुकेशन ग्रुप का मीटिंग हो रहा है, है ना। तो जी ट्वेंटी का एजुकेशन ग्रुप की मीटिंग चल रही है, कहाँ चल रही है? तो चेन्नई में चल रही है, ठीक है। तो चेन्नई एक्सप्रेस है ना, एक फरवरी से दो फरवरी, दो दो दिन चली है। और यहाँ पर जो वहाँ के ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हैं, information and broadcasting minister of states, ठीक है, तो इनका नाम है एल मुरुगन, इन्होंने इनॉग्रेट किया। और के ट्वेल्व एजुकेशन पे टेक्निकल टेक्निकली बच्चों जो हैं वो एबल हों, ऑनलाइन पढ़े, इस पे बात चली। First employment working group meeting, ठीक है, तो जो काम करते हैं, जो एम्प्लॉयड हैं, जैसे कि जिनके पास काम है, उनकी मीटिंग चली। तो ये जो फर्स्ट एम्प्लॉयमेंट वर्किंग ग्रुप की मीटिंग चली है, और ये शेरपा कहाँ, ये भी जी ट्वेंटी के अंदर ही चली है, तो ये जोधपुर में चलेगी दो तारीख से लेकर चार फरवरी के बीच में। और यहाँ पे बीस अलग अलग कंट्री के डेलीगेट्स आए हैं जो लोग काम कर रहे हैं उसके बारे में, ठीक है। यूनियन बजट के अनुसार in income tax income tax limit को इंक्रीज किया गया है। तो कितने, जैसे पहले था कि पाँच लाख रुपए तक जिनके पास कमाई है उनको टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। अब क्या हो गया है कि अगर आपकी कमाई सात लाख रुपए तक है, सेवन लाख, तो सात लाख रुपए तक अगर आपकी कमाई है तो आप टैक्स भरेंगे, लेकिन आपको टैक्स में रिबेट मिलेगा, आपको वापस कर दिया जाएगा, कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। No income tax is payable at seven lakh a year, और ये दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस फाइनेंशियल ईयर में किया जाएगा। और it was five lakh so far, अभी तक था कि पाँच लाख था और अब क्या हो जाएगा कि ये सात लाख हो जाएगा। It increase the tax exemption limits, तो ये एग्जेम्पशन लिमिट्स को बढ़ा चुका है, इसको आपको याद रखना है। इसको हम कहते हैं न्यू टैक्स रेजिम। अब पुराना वाला हो गया ओल्ड टैक्स रेजिम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आप देखेंगे। हाँ जी, बोल रहे हैं आपका लगेगा कि नहीं? अच्छा, यानी तुम पूछना चाह रहे हो कि हम सात लाख से ज़्यादा मेरा है या नहीं। चलिए, एज पर यूनियन बजट दो हज़ार तेईस, a mission will be launch to eliminate sickle cell anaemia. Anaemia का मतलब होता है खून की कमी, खून की कमी, ठीक है। तो खून की कमी जो है वो किस साल तक हटानी है हमें? तो यहाँ पे देखिए फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने कहा है, बजट में कहा है कि ये बहुत ज़रूरी हो गया, ठीक है, बजट में कहा है इसलिए कि दो हज़ार दो हज़ार सैंतालीस जब हम आज़ादी का सौवां वर्षगांठ मना रहे हैं, अभी क्या चल रहा है, अमृत काल चल रहा है क्योंकि हम पचहत्तरवां वर्षगांठ मना रहे हैं, तो इन्होंने अनाउंस किया है कि दो हज़ार सैंतालीस तक हम क्या करेंगे, सिकल सेल एनीमिया को ख़त्म कर देंगे। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सी आर पी एफ के लिए क्या करें। देखो सी आर पी एफ में हेड कांस्टेबल ए एस आई की भारी भरकम वैकेंसी आई है, तेरह सौ पंद्रह वैकेंसी आई है सिर्फ हेड कांस्टेबल की। पढ़ना है सारी चीज़ें, जैसे कि इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, साइंस की कुछ क्वेश्चंस आते हैं, रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, क्लर्कियल एप्टीट्यूड में सब आएगा, करंट अफेयर्स जी के सब, और मैथ्स सबसे ज़रूरी है, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, बहुत नंबर उठता है। तो इसका ना हमने एक एम सी क्यू बैच शुरू किया है, ठीक है, इसमें सिर्फ एम सी क्यू एम सी क्यू पढ़ाया जाएगा। कोड आपको यूज़ करना है वाई तीन सौ बत्तीस ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। छः सौ रुपये में, छः सौ रुपये में आपको ये एम सी क्यू बैच मिल जाएगा। आपका एग्जाम है बाईस तारीख से, पंद्रह फरवरी को आपका एडमिट कार्ड आएगा। तो सात तारीख से हमने ये एम सी क्यू रिवीजन बैच शुरू किया है। कुछ नहीं पढ़े हो तो आ जाओ, ताबड़तोड़ इसमें पट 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 बहुत सारा क्वेश्चन बना लोगे, उस क्वेश्चन के बाहर नहीं आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आप देखेंगे यूनियन बजट के अनुसार क्या कहा गया है कि average processing time for income tax return. तो इनकम टैक्स जो है, वर्दी चाहे तो पहनो तो पड़ेगा ना मैम, मतलब क्या आपस में बात कर रहा है यार बच्चा लोग। सुनो, देखिएगा, इनकम टैक्स रिजिम के अनुसार, इनकम टैक्स रिटर्न के अनुसार कितना दिन आपको दिया जाएगा I T R file करने में। बहुत हेक्टिक काम होता है I T R file करना, मतलब हाँ हेक्टिक होता है, ठीक है। सी ए जो होते हैं ना वो यही सब काम करते हैं, ये I T R file करते हैं। चले, तो I T R file करने में सोलह दिन का आपको समय दिया जाएगा, ठीक है। तो बहुत कम कर दिया गया है, पहले तिरानवे डेज का टाइम दिया जाता था कि चलिए I T R file करना है तो इतना समय है आपके पास, अब सोलह दिन का आपको समय दिया जाएगा, ठीक है। चले, और ये बोल रही हैं सीतारमन जी बोली हैं कि जनरली जो है पैंतालीस परसेंट तक लोग चौबीस घंटे के अंदर फाइल कर देते हैं, बाकी मेरे जैसे आलसी होते हैं जो आखिरी दिन के आखिरी घंटे भी फाइल करते हैं, तो वो उनको सोलह दिन का समय दिया जाएगा। चले नेक्स्ट सवाल है, नेक्स्ट सवाल है कि as per union budget how many capital has been allotted to Indian railway. देखिए इंडियन रेलवे को पैसा मिला है ज़्यादा, तो ये याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है कि दो पॉइंट चार लाख करोड़ रुपए ये अभी तक इंडियन रेलवे का लार्जेस्ट एलोकेशन रहा है। This is the largest allocation ever made to national transporter. तो अभी तक जो है बजट रहा था इनका एक पॉइंट तीन सात लाख करोड़ का, अब इसको दो पॉइंट चार लाख करोड़ रुपए बना दिया गया है इंडियन रेलवे को। अब देखो तुम लोग को बजट को लेकर बहुत टेंशन है, लेकिन हम प्यार से तुमको एम सी क्यू पढ़ा दिए हैं, इसके बाहर नहीं आएगा, ठीक है। चलें, हाँ पी डी एफ मिलता है बेटा, टेलीग्राम पे मिल जाता है पी डी एफ, क्लास के जस्ट बाद, जस्ट बाद तो नहीं, एक दो घंटे बाद मिल जाता है। यूनियन बजट दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस के अनुसार how many tourism destination has been selected for development, तो कितने जगह को सेलेक्ट किया गया है और उनका विकास किया जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे पचास ऐसे टूरिज्म डेस्टिनेशन है जिन पर फोकस किया जा रहा है ट्रैवल एंड टूरिज्म सेक्टर द्वारा और इनको डेवलप करने की बात की जा रही है। चलें नेक्स्ट सवाल है कि how many money has been allocated, allocated यानी कि इनको दिया गया है। आदित्य माली नेवी एम आर वाले भी देख सकते हैं, बिल्कुल देख सकते हैं, बिल्कुल देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर कितना पैसा दिया गया है, कितना पैसा दिया गया है एम एस एम ई को। एम एस एम ई का मतलब होता है बहुत छोटा, उससे थोड़ा बड़ा और उससे भी थोड़ा बड़ा, है ना, micro small and medium, micro small and medium enterprise के जो लघु उद्योग होते हैं, छोटे छोटे उद्योग होते हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए कितने पैसे दिए गए हैं, तो यहाँ कहा गया है नौ हज़ार करोड़। देखिए थोड़ा एस्टिमेट याद रखिएगा, पाँच लाख करोड़ के आसपास डिफेंस को मिला है, अढ़ाई लाख करोड़ के आसपास रेलवे को मिला है, एम एस एम ई को नौ हज़ार करोड़ रुपए का यहाँ पर पैसा दिया गया है। इंडिया और यू एस ने इनिशिएटिव लिया है साथ में कि हम क्रिटिकल और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी पे बात करेंगे, ठीक है। तो ये बात जो है किस मिनिस्टर द्वारा लॉन्च की गई है कि बहुत सारा टेक्नोलॉजी है जो बहुत विकसित हो रहा है।
डिफेंस में पाँच पॉइंट चार लाख करोड़ है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा विकसित हो रहा है। तो यहाँ पे ये टेक्नोलॉजी जो है ये किसने कहा है, तो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं हमारे एन एस ए अजीत डोवाल जी, और वहाँ पे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र उनका नाम है जैक सुलिवन। तो इन दोनों ने मिलकर कहा है कि I C E T initiative on critical emerging technology, इस पर बात की जाएगी। और इनोवेशन ब्रिज, यानी कि इंडिया एक तरफ हो गया, यू एस एक तरफ हो गया, इसके बीच में ब्रिज बनेगा, ब्रिज बनेगा नहीं मतलब कि एक वर्चुअल कि आप दोनों जो है साथ में मिलकर काम करेंगे। ये अनाउंस किया गया है वहाँ के प्रेसिडेंट जो बिडेन और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। तो इसको याद रखिएगा, I small C E T, ठीक है, initiative on critical emerging technology, India और यू एस इस पे बात करेगा। इंडियन गवर्नमेंट ने जनवरी दो हज़ार तेईस में कितने जी एस टी में कितना राशि जो है वो जमा कर लिया अपने पास। देखिए कल यही सारा क्वेश्चन आपको फिर से रिवाइज भी करवाया जाएगा, ठीक है, कल नहीं मंडे को, कल तो हम लोग तीन महीने के current affairs को ताबड़तोड़ एकदम पढ़ के खत्म करेंगे। तो इंडियन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कितना अमाउंट जी एस टी पे, तो इन जनवरी दो हज़ार तेईस इंडियन गवर्नमेंट ने कहा है कि कितना पैसा हम हमको मिला है, एक लाख पचपन हजार नौ सौ बाईस करोड़ रुपए इनको मिला है। कहाँ से, तो जी एस टी से कलेक्शन पे मिला है इनको, ठीक है, जनवरी महीने में। नेक्स्ट सवाल है कि फॉर्मर मिनिस्टर थे शांति भूषण, इनका निधन हो गया। तो ये मिनिस्टर तो थे, साथ ही साथ कौन थे ये, सत्तानवे इयर्स के थे, तो ये लॉयर भी थे, लॉयर भी थे। आप लोगों ने अभी सुना होगा कि उड़ीसा में एक मिनिस्टर हैं, उनको एक इंस्पेक्टर ने ही गोली मार दी है ना, ए एस आई है, उनको उन्हें गोली मार दी। बड़ा मतलब इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, कल मैं इसको सुन रही थी, आप लोगों ने सुना है या मैं एक लाइन में बता दूं, बताइएगा। चले, तो फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर हैं और ये वेटरन लॉयर भी हैं शांति भूषण, इनका निधन हो गया है, सत्तानवे इयर्स के हैं, न्यू दिल्ली के हैं और ये लॉ मिनिस्टर रह चुके हैं मोरारजी देसाई गवर्नमेंट के अंदर नाइनटीन सेवेंटी सेवन से नाइनटीन सेवेंटी नाइन। क्या आपको पता है कि नाइनटीन सेवेंटी सेवन से लेकर पाँच साल कितना हुआ, नाइनटीन एटी टू तक एक एक प्रेसिडेंट बने थे और ये निर्विरोध बने थे, निर्विरोध, यहाँ पे इन पे कोई भी ऑपोजिशन आया ही नहीं था। तो इनका नाम है एन संजीवा रेड्डी, ठीक है। तो एन संजीवा रेड्डी जो है वो एक ऐसे प्रेसिडेंट है, जैसे जनरली क्या होता है कि कोई प्रेसिडेंट बनता है तो उनके खिलाफ भी कोई खड़ा होता है, है ना, लेकिन इनके खिलाफ कोई खड़ा ही नहीं होता है, एन संजीवा रेड्डी, ठीक है। चलिए न्यूज़ बताएं, न्यूज़ बस इतना सा है कि उड़ीसा में एक मिनिस्टर है, तो वो उड़ीसा में एक जगह है, वहाँ के थे, और ये मिनिस्टर जो हैं वो आते रहते थे उड़ीसा और वहाँ के डेवलपमेंट को देखते रहते थे। अब एक ए एस आई था जो एक महीने से सोच रहा था कि इनको हम मार देंगे, ठीक है। अब ये तो पता नहीं था कि एक महीने से सोच रहा था कि नहीं, अब वो बोला है जाके, तो वो ए एस आई ने उनको गोली मार दिया। हुआ क्या, तो ए एस आई ने उनको गोली मार दिया और भीड़ उन पे अटैक करती, उसके पहले पुलिस उसको लेकर चली गई। फिर खबर आया कि ए एस आई ने उनको गोली क्यों मारी, तो बात आया कि भाई इन इसका जो कोई रिश्तेदार था पुलिस का, और मिनिस्टर को ये बोले थे कि इसका नौकरी लगवा दीजिए, तो नौकरी नहीं लगाया इसलिए मारी, ये एक कारण हो सकता है। या फिर एक कारण ये है कि अपने घर से ये बहुत तीन चार सौ किलोमीटर दूर काम करता था, बार बार कह रहा था कि ट्रांसफ़र करा दीजिए ताकि हम अपने बीवी बच्चों के साथ रहें, वो भी नहीं हो रहा था, तो इसीलिए गोली मारी। तो ये दो तीन चीज़ न्यूज़ में आई। लेकिन उसके बाद जब इनको पकड़ा गया, इस पुलिस को पकड़ा गया और फिर बोला गया कि तुमने क्यों मारा गोली, वो भी तुम्हारे ही जगह के मिनिस्टर हैं, तुम्हारी बातचीत थी, तुम जानते थे और लोग मतलब अपने काफ़ी काम निकलवा सकते थे, तो गोली क्यों मारी? तो ये कहा, कुछ बोला नहीं, पहले ये बोला कि इसकी प्लानिंग मैं एक महीने से कर रहा था, इस बीच में मैं पांच बार घर गया था, ठीक है। तो इन लोगों ने पता किया पुलिस ने कि पांच बार घर गया था, तो बोला कि हाँ पांच बार घर गया था। उसके बाद फिर क्या हुआ कि ये बोला कि हम पहले सोचे थे कि जब हम इसको गोली मारेंगे तो लोग हम पे अटैक करेगा और शायद पुलिस हमको वहीं पे शूट कर देगी और हम मर जाएंगे। तो जब हम मर जाएंगे तो लोग सोचेंगे कि क्यों गोली मारी, तो इसके लिए मैंने एक चिट्ठी में, एक कागज़ में ये सब लिख दिया था कि मैंने गोली क्यों मारी, और वो चिट्ठी मैंने अपने पॉकेट में रख ली थी। लेकिन फिर क्या हुआ कि जब मुझे पकड़ा गया और मैंने देख लिया कि अब मैं मर नहीं रहा हूँ, मैं तो पुलिस कस्टडी में चला गया, तो मैंने चिट्ठी जो है वो वहीं रायपुर एयरपोर्ट में जब मुझे यहाँ लाया जा रहा था कि वॉशरूम में मैं गया और वहाँ से मैंने उसको फ्लश कर दिया, ठीक है। तो वो कारण उसने तब के लिए रखा था कि अगर मैं मर जाऊंगा तो मैं ये किसी को नहीं बताऊंगा, लेकिन अगर मैं जिंदा बच गया तो ये कोई नहीं जान पाएगा कि मैंने उनको गोली क्यों मारी। और वो मर गए। वो पहले हेडशॉट देने वाला था लेकिन वो नहीं दे पाया, तो वो उसने चेस्ट पे मारी और वो मिनिस्टर का निधन हो गया है, है ना। तो अब पुलिस ने क्या किया कि वहाँ पे वो गए और सेप्टिक टैंक वालों को बुलाया वो चिट्ठी खोजने के लिए। अब नाली में चिट्ठी गया क्या है बचेगा, लेकिन वो चिट्ठी जो है उसके कुछ कुछ मतलब पीसेस मिले हैं, कागज़ के पीसेस मिले हैं, लेकिन वो तो पूरा गल गया है, उसमें कुछ लिखा है पता नहीं चलेगा। लेकिन अब ये कह रहा है, सोचो मतलब कोई आदमी कस्टडी में, उसे तुम बुलवा नहीं पा रहे हो कि क्यों मारा, तुमको सेप्टिक टैंक ढूंढना पड़ रहा है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि मान लीजिए कि पुलिस कस्टडी में कोई बयान दिया गया है तो आर्टिकल नंबर बीस कहता है कि पुलिस कस्टडी में जो बयान दिया गया है वो बयान कोर्ट में दर्ज नहीं कर, मतलब अगर आप हम बोल देंगे कि हाँ हम मर्डर किए हैं और कोर्ट में जाके हम बात पलट दिए, है ना, कोर्ट में जाके हम बोले कि नहीं नहीं हम मर्डर नहीं किया, हम तो ऐसे ही बोले थे क्योंकि पुलिस हमको डरा रहा था, तो पुलिस कस्टडी में दिया गया बयान कोर्ट में एडमिसिबल नहीं है। तो इसीलिए पुलिस उसके खिलाफ सबूत ढूंढ रहा है ताकि वो प्रॉपर चार्ज चार्ज शीट जो है वो उसमें फाइल कर सके। ठीक है, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ चल रहा है। सोचो वो बोला कि अगर हम जिंदा रहेंगे तो किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि हम उनको गोली क्यों मारे हैं, इसलिए लिख के कागज़ फ्लश कर दिया, समझ रहे हैं। और अगर हम का डेथ हो जाएगा, अगर मेरा डेथ हो जाएगा तो पता चल जाना चाहिए, इसीलिए वो कागज़ पॉकेट में रखा हुआ था। ठीक है, चलिए, तो यही न्यूज़ था, सोचे तुमको बता दें। तो उसमें हम मेन चीज़ भी जो हम बोलना चाह रहे थे वो भी बता दिए कि पुलिस कस्टडी में तुम जो है अपने आप को विटनेस, ठीक है। तो आर्टिकल नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी टू बहुत प्यार से पढ़ाते हैं हम, दोनों आसपास एक जैसा ही है, तो वो पढ़ लीजिएगा। ठीक, चलेंगे नेक्स्ट आप देखेंगे, नेक्स्ट आप देखेंगे मेरा नाम कीर्ति पांडे है। Who launch the Visit India दो हज़ार तेईस इनिशिएटिव? ट्वेंटी और ट्वेंटी टू पुलिस कस्टडी के लिए है कि डिटेन और पेनाल्टी के बारे में है, या आप जो है अपने खिलाफ सेल्फ विटनेस नहीं हो जाते हैं, तो ये सारे आर्टिकल्स जो हैं थोड़े इंपॉर्टेंट हैं। अच्छा एक बात बताओ यार, सेशन को लाइक क्यों नहीं करते हो, थोड़ा हम भी खुश हो जाएं। ठीक, चलेंगे, हाँ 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 ओके। तो अब देखेंगे who launch Visit India year दो हज़ार तेईस, तो ये है मिनिस्टर है जी किशन रेड्डी, और ये विजिट इंडिया दो हज़ार तेईस टूरिज्म मंत्री हैं, इन्होंने इसको लॉन्च किया है जी किशन रेड्डी ने। फिर है focal focal country of forty six forty six international Kolkata book fair. तो forty six international Kolkata book fair चल रहा है और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि फोकस कंट्री किसको बनाया गया है, तो फोकस कंट्री जो है यहाँ पे स्पेन को बनाया गया है। स्पेन को यहाँ पर ये कोलकाता बुक फेयर में फोकस कंट्री बनाया गया है। Who has authored a new book titled the poverty of political economics, तो यानी कि पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स की गरीबी। हाँ, वैसे उस मिनिस्टर के बारे में एक और बात कहा गया है कि वो बहुत अमीर हैं, उनके पास बहुत सारा कोयला का ब्लॉक्स वगैरह है, तो पैसे बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़े इंडस्ट्रियल हैं, और उड़ीसा में जितने भी मंत्री हैं उसमें सबसे ज़्यादा पैसा उन्हीं के पास है। हाँ, एस एस सी में कितने मार्क्स के करंट अफेयर्स आते हैं? पचास मार्क्स का जी के आता है, जो उसमें बारह पंद्रह मार्क्स के अब तो बढ़ गए हैं, करंट अफेयर्स आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे इनका नाम क्या है, मेघनाथ देसाई। मेघनाथ देसाई जो हैं ये आपके Indian born naturalise British economist हैं। इन्होंने किताब लिखा है कि पॉलिटिकल इकोनॉमी की गरीबी के बारे में इन्होंने किताब लिखा है। ठीक है, चलें नेक्स्ट सवाल है कि नेक्स्ट सवाल है recently discovered अब एक फॉसिल है, फॉसिल है, फॉसिल मतलब क्या होता है? जीवाश्म। जीवाश्म का मतलब होता है कि मान लीजिए हम नहीं रहे लेकिन मेरा कुछ जो असेंस है वो छूट गया, कहीं बाल का टुकड़ा या कहीं मेरा प्रिंट, कुछ भी फॉसिल छूट गया, ठीक है। तो वो फॉसिल का नाम रखा गया है हिबर्टोपेटेरस लैम्सडेली, ठीक है। तो ये फॉसिल जो है हिबर्टोपेटेरस, ये सी स्कॉर्पियन का है। तो जो समुद्र में बिच्छू होते हैं ना, बिच्छू, तो हिबर्टोपेटेरस लैम लैमसेडेली लैमसेडेली ये तीन सौ मिलियन, एक मिलियन दस लाख दस लाख होता है, तीन सौ मिलियन साल पुराना ये सी स्कॉर्पियन है, इसका जीवाश्म पाया गया है। टाटा स्टील चेस टूर्नामेंट दो हज़ार तेईस, तो ये किसने जीता है? Who has won Tata Steel chess tournament दो हज़ार तेईस? तो ये जीता है अनीश गिरी ने, एक डच प्लेयर है। डच का मतलब होता है नीदरलैंड के प्लेयर हैं। क्या डच वाले लोग आए थे अपने देश में कब्जा करने के लिए? आए थे ब्रिटेन के बाद, ब्रिटेन के पहले आए थे, पोर्तुगीज के बाद सबसे पहले डच आए थे, पोर्तुगीज फिर सेकंड में डच, और डच और ब्रिटेन का बेदाड़ा में लड़ाई हुआ था, ठीक है। तो अनीश गिरी यहाँ पर टाटा स्टील चेस इन्होंने जीता है एटी फिफ्थ एडिशन, और ये है डच प्लेयर। नेक्स्ट सवाल है, इंडियन कोस्ट गार्ड डे हम सेलिब्रेट करते हैं इस साल हमने फोर्टी सेवेंथ, बेटा हिंदी में भी तो बोल रहे हैं, क्या नहीं बोल रहे हिंदी में हम, क्या बात करते हो? हाँ, व्यापार करने आए थे, बहुत बढ़िया। हाँ, तो यहाँ पे इंडियन कोस्ट गार्ड डे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, फोर्टी सेवेंथ हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। ये एक फरवरी दो हज़ार तेईस को हम Indian coast guard day celebrate करते हैं डिफेंस मंत्रालय के अंदर। World interfaith harmony week, interfaith harmony week एक एनुअल इवेंट है, इसको मनाया जाता है फरवरी महीने में। इंटरफेथ हार्मोनी यानी कि हर एक धर्म पे विश्वास रखना चाहिए, शांति बना के रखना चाहिए। एक से लेके सात फरवरी को मनाते हैं, सात से चौदह फरवरी तुम लोग का स्पेशल वीक चलता है, उसके पहले फेथ रखिएगा, है ना, और बाकी सारे कल्चर को प्रमोट करना है और कोई वायलेंस नहीं करना है। सात से चौदह में भी वायलेंस ना हो आप लोग के साथ, भगवान करे कहीं चप्पल जूता सैंडल ना पड़ने लगे। खैर, world wetland day, world wetland day यानी कि आर्द्र भूमि दिवस। तो आर्द्र भूमि दिवस, तो वेटलैंड क्या होता है? जैसे मान लो कि लैंड भी नहीं है, सी भी नहीं है, लेकिन कहीं दलदली क्षेत्र है, और दलदली क्षेत्र में हमने एक मीटिंग की थी रामसर में। रामसर एक जगह है, राम नाम से कंफ्यूज मत कीजिएगा, ये ईरान में है, ठीक है। ईरान में हमने वेटलैंड पे बात की थी। दो फरवरी को हम वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाते हैं। It's time for wetland restoration इसका थीम है।
नेक्स्ट नेक्स्ट आप देखेंगे, देखो जैसे मैंने सी आर पी एफ का कहा कि एम सी क्यू से हो जाता है काम, तो वैसे ही एफ कैट का एग्जाम है, आपको पता है है ना, फरवरी एंड में आपका एफ कैट का एग्जामिनेशन है। तो यहाँ पर बूस्टर एम सी क्यू बैच आ चुका है, ठीक है। यहाँ भी आपका मैथ्स, इंग्लिश, इसमें हिंदी नहीं आती है, करंट अफेयर्स, उसके बाद साइंस, जी के, ठीक है, रीजनिंग, जी ए, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर कंप्लीट करवा दी जाएंगी। ये आपका बूस्टर एम सी क्यू बैच है, ये भी नौ फरवरी से शुरू हो रहा है। अगर लगता है कि मैम क्वेश्चन बनाने से बहुत फ़ायदा होता है तो इसमें वाई तीन सौ बत्तीस कोड आप यूज़ कीजिए, ग्यारह सौ रुपये में आपको ये मिल जाएगा और आप आराम से अपना एम सी क्यू प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। एम सी क्यू प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, एम सी क्यू से ही आपको मैक्सिमम फ़ायदा होता है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बनाने से। चलें नेक्स्ट, पच्चीस क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, पच्चीस क्वेश्चन और बचेंगे, है ना। परचेजिंग पावर कैपेसिटी होता है कि मान लो तुम्हारे जेब में सौ रुपये है, लेकिन तुमने कहीं और पे वो पैसा, मान लो यू एस में सौ रुपये खर्च किए, कोई वैल्यू नहीं बचा उसका, कुछ भी नहीं मिला, एक चॉकलेट मिला। इंडिया में खर्च किए, एक प्लेट खाना मिल गया, भर पेट खा लिए, तो वो परचेजिंग पावर कैपेसिटी होता है। पांचवा संस्करण जो है वो इंडिया का खेलो इंडिया यूथ गेम्स का भोपाल में हो रहा है, टी टी नगर स्टेडियम, मध्य प्रदेश। शिवराज सिंह चौहान जो है वो चीफ मिनिस्टर हैं और अनुराग सिंह ठाकुर जो हैं ये यूनियन खेल मंत्री हैं। हिंदुस्तान का दिल धड़का दो इसका थीम गाना है और आशा इसकी मैस्कॉट है, शुभांकर है। फिर आप देखेंगे कि झांकियों में, है ना, रिपब्लिक डे में बहुत सारी झांकियां आई, तो आपको बताना है कि कौन से स्टेट की झांकी को बेस्ट झांकी रिपब्लिक डे में अवार्ड मिला। तो रिपब्लिक डे की जो बेस्ट झांकी रही वो कौन सी देश, कौन से स्टेट की झांकी रही, तो स्टेट था उत्तराखंड। उत्तराखंड की झांकी को बेस्ट अवार्ड मिला। महाराष्ट्र सेकंड हुआ और उत्तर प्रदेश थर्ड हुआ। तो उत्तराखंड की झांकी में ऐसा क्या था, तो स्टेट के वाइल्ड लाइफ के बारे में था और रिलीजन के बारे में था, रिलीजियस लैंडमार्क्स के बारे में था, वहाँ की रेन डियर थी, डियर थी, बहुत सारी चिड़ियाओं का डिपिक्शन था उसमें। और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जिसका नाम अब हो गया है राम गंगा नेशनल पार्क, क्योंकि वहाँ पर राम गंगा नाम की नदी बहती है, तो राम गंगा नेशनल पार्क का वहाँ पे झांकी था। और साथ ही साथ आज़ादी का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं महाराष्ट्र में, इसके बारे में ये झांकी था। उत्तर प्रदेश में अयोध्या देवोस देवोत्सव के बारे में, दीपोत्सव के बारे में झांकी था। चलें नेक्स्ट आप देखेंगे Shane Warne award, who has claimed the inaugural Shane Warne award. तो सबसे पहला शेन वॉर्न जी के नाम पे है ना। हाँ बिल्कुल स्टेट के हिसाब से भी हो जाएगा। शेन वॉर्न जी के नाम पे एक अवार्ड रखा गया है, इसको कौन जीता? तो उस्मान ख्वाजा। उस्मान ख्वाजा ऑस्ट्रेलिया के ओपनिंग बैट्समैन है और उस्मान ख्वाजा ने शेन वॉर्न अवार्ड जीत लिया है best test player of the year दो हज़ार तेईस का, ठीक है, उस्मान ख्वाजा। नेक्स्ट आप देखेंगे कौन सा शहर है जो कि इंडिया का फर्स्ट सिटी है to get real time source of population of pollution, air pollution. तो एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है और रियल टाइम यानी अभी कितना पोल्यूशन है, रियल टाइम यानी कि अभी तुरंत कितना पोल्यूशन है, इसके बारे में ये बताएगा। और ये कौन सा स्टेट है, ये वही होना चाहिए जहाँ पे सबसे ज़्यादा पोल्यूशन है, तो ये दिल्ली है। दिल्ली में एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है और पहला ऐसा शहर बन गया है जो रियल टाइम पॉल्यूशन के बारे में बताएगा, ठीक है। आई I R F के रिपोर्ट के अनुसार which institute is the best college to pursue M B A course in India. तो अगर आपने एम बी ए करना है तो आपको कहाँ जाना चाहिए? आई I am Bengaluru जाना चाहिए, आई I am Bengaluru जाना चाहिए, ऐसा कहा जा रहा है। उसके बाद ये पुराने रिपोर्ट के अनुसार अब फिर से ए बी सी का कंसेप्ट आ गया है। ए बी सी यानी कि अहमदाबाद, बेंगलुरु और उसके बाद कोलकाता। तो अहमदाबाद अभी बेस्ट कॉलेज चल रहा है एम बी ए के लिए। नेक्स्ट सवाल है, यूनेस्को यूनेस्को ने डेजिग्नेट किया है Odesa Odesa as the world heritage in danger site. तो डेंजर साइट है ये, ठीक है, डेंजर साइट है और यहाँ पे इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनाया गया है। ये कहाँ पे है? यूक्रेन में। तो यूनेस्को कह रहा है कि जैसे कि यूक्रेन ने बहुत ज़्यादा डेंजर फेस किया रशिया के एयर स्ट्राइक से, तो एक जगह है ओदेसा, ओदेसा हिस्टोरिक सेंटर और स्ट्रैटेजिक पोर्ट साइट भी है, ब्लैक सी के पास है ये, और यहाँ पर बहुत ज़्यादा फायरिंग हुई और अब यूनेस्को ने इसको डेंजर साइट में एक हेरिटेज साइट बना दिया है। नेक्स्ट आप देखेंगे तो समग्र शिक्षा अभियान, सबको शिक्षा मिलनी चाहिए, इसके लिए उत्तर प्रदेश ने समग्र शिक्षा अभियान, ताकि खासकर बच्चियों पर ध्यान दिया जाएगा, उनको यहाँ पर शिक्षा मिलना चाहिए। और ये आ आरोहिणी आरोहिणी इनिशिएटिव ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत इसको चलाया जाएगा, ठीक है। देखिए तो करंट अफेयर से डर लगता है, जी के से डर लगता है, मैथ से डर लगता है, रीजनिंग टेस्ट से डर लगता है, तो सी डी एस का एग्जाम है सोलह अप्रैल को। पढ़ना है अगर, सिलेक्शन किट है, इसमें टेस्ट सीरीज भी रहता है, इसमें ई बुक्स भी रहता है। अगर आप चाहते हैं कि आपको पढ़ना है सी डी एस में तो आप इस इस बैच में आइए, ठीक है, ये बैच चल रहा है और पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज आपका यहाँ पे क्लियर कर दिया जाएगा। और ये सत्ताईस जनवरी से ये बैच शुरू हो चुका है। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट आप देखेंगे तो which state has inaugurated Five day Jeevan Vidya Shivir for teachers, Jeevan Vidya Shivir for teachers. तो कौन सा ऐसा स्टेट है जिन्होंने ये शुरू किया है? तो ये दिल्ली सरकार है। दिल्ली सरकार ने दिल्ली सरकार ने S C E R T, Council of Education Research and Training, S C E R T Jeevan Vidya Shivir शुरू किया है और ये दिल्ली सरकार ने शुरू किया है। नेक्स्ट आप देखेंगे लाडली बहन, लाडली बहना, ये स्कीम शुरू किया गया है मध्य प्रदेश द्वारा, लाडली बहना स्कीम, ताकि बच्चियों को यहाँ पर सारा चीज़ मिले और जो पुअर फैमिली में बच्चियाँ हैं उनको एक हज़ार रुपये हर महीने मिलेगा अपने पालन पोषण के लिए, पढ़ने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आप देखेंगे who has been inaugurated appointed as vice chief of Indian Air Force. Indian Air Force के वाइस चीफ कौन बने हैं? तो अमनप्रीत सिंह बने हैं, एयर मार्शल हैं ये, और अमनप्रीत सिंह ये वाइस चीफ बने हैं, ये वाइस चीफ बने हैं इंडियन एयरफोर्स के, और ये इन्होंने रिप्लेस किया है संदीप सिंह को। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल है कि who has become India's first payment gateway process process central bank digital currency. तो central bank digital currency, central bank digital यानी कि जो भारत का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उसमें digital currency C C avenue बना है। देखिए आज थोड़े क्वेश्चन ज़्यादा है, मुझे पता है, आप लोग परेशान मत होइए, थकिए मत, क्वेश्चन ज़्यादा है तो अच्छी बात है ना। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि भारत का पहला first first payment gateway player है ये सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी का, और ये सी सी एवेन्यू बना है, ठीक है। याद रखना है बस, हो सकता है कि आज आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा हो, नई चीज़ें हैं बहुत सारी, है ना। तो बस आज क्या करना है कि आज हमें पचास क्वेश्चन अपने दिमाग में डालने हैं बस, और कुछ नहीं। और कल तो आपको पता ही है, कल रैपिड रिविजन करेंगे हम नवंबर, दिसंबर और जनवरी का। India's first passive short term index fund, तो passive short term index fund बनाया गया है, एडलवेस म्यूचुअल फंड्स है भारत का पैसिव शॉर्ट टर्म, ये शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, कम टाइम के लिए अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप इसमें जा सकते हैं। Third Interpol young global leader programme, तो third Interpol global leader programme, ये इसका थीम है ट्रस्ट। इंटरपोल का मतलब क्या होता है कि इंटरपोल मान लीजिए कोई क्राइम कर गया, भाग गया, किसी दूसरे देश में भाग गया, तो इंटरपोल जो है उसको पकड़ के लाता है। तो इस बार का थीम क्या है? ट्रस्ट, ठीक है, इंटरपोल। नेक्स्ट आप देखेंगे who has been appointed as a head of Morgan Stanley India. तो मॉर्गन स्टैनले इंडिया के हेड जो हैं उनका नाम है अरुण कोहली। अरुण कोहली जो हैं वो मॉर्गन स्टैनले के हेड बने हैं, ये संजय शाह को रिप्लेस कर देंगे। Well known poet and writer K V तिरुमालेश तिरुमालेश का निधन हो गया है। बयासी इयर्स के हैं ये, और ये कहाँ के हैं? ये तेलंगाना के हैं। केवी तिरुमालेश का निधन हो गया है, बयासी इयर्स के हैं और ये तेलंगाना में है। हर हरमनप्रीत सिंह जी का अपॉइंट किया गया है ब्रांड एम्बेसडर। किस कंपनी के लिए? तो ये कंपनी है पूमा। पूमा हरमनप्रीत कौर को यहाँ पर अपॉइंट कर रहे हैं पूना के ब्रांड पूमा के ब्रांड एम्बेसडर। और ये टी ट्वेंटी प्लेयर हैं, वुमेन इंडियन क्रिकेट टीम की प्लेयर हैं, ये हैं Harmanpreet Kaur. Next next which state cabinet has approved a state floriculture? Floriculture यानी कि फूल उगाना, बहुत सारे फ्लावर्स को उगाया जाएगा। हम देख रहे हैं कि आप लोग एकदम आ रहे हैं जा रहे हैं, ऐसे ऐसे सेशन में तो मज़ा नहीं आएगा। क्या बात हो गया, आज हम पहले ही बोलते थे कि पचास क्वेश्चन है, थोड़ा सा कंसंट्रेशन लेवल को बढ़ाना है और पचास क्वेश्चन को डिस्कस करना है, लेकिन नहीं, देख रहे हैं जब कॉमेडी नाइट्स विद कपिल कर देंगे हम यहाँ पे तो सारे बच्चे आ जाएंगे, लेकिन जब हम मुद्दे का बात कर रहे हैं, मॉर्गन स्टैनली कंपनी है, इन्वेस्टमेंट कंपनी है, ठीक है, मुद्दा का बात कर रहे हैं तो सब भाग रहे हैं। डेढ़ सौ करोड़ रुपए तेजपुर, तेजपुर कहाँ है? असम में, असम में फूल उगाने के लिए दिया जा रहा है। Which Indian batsman has recently announced his retirement from international cricket? तो कौन से इंडियन बैट्समैन हैं जिन्होंने कहा है कि इंटरनेशनल क्रिकेट से हम चल गए, चल दिए? तो ये मुरली विजय है। मुरली विजय ने कहा है कि हमको अब नहीं खेलना है। तो देखिए फाउंडेशन, <laughs> वो कोई सोचो कोई बोलेगा कि अब हम नहीं खेलेंगे, ठीक है। फाउंडेशन स्टोन ले किया गया है forensic national forensic science university Karnataka. तो national forensic science university Karnataka में अमित शाह जी ने यहाँ पे धारवाड़ कर्नाटका में नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी, ताकि वहाँ पे दया, वहाँ पे जाके बोला जाए कुछ तो गड़बड़ है दया, और वहाँ पे प्रोफेसर सारुके आ जाएं और फॉरेंसिक में काम करें। तो ये कहाँ है? धारवाड़ कर्नाटका में है। देखो इस तरह से जोक करते हैं तुम लोग को बड़ा मजा आता है, पढ़ाएंगे तो बहुत दिक्कत है। सी ई ओ कौन है गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के? सी ई ओ कौन बनाए गए हैं? तो यहाँ पे देखिएगा सी ई ओ जो है ये माधवेंद्र सिंह, माधवेंद्र सिंह जी जो हैं ये सी ई ओ बनाए गए हैं। पांच क्वेश्चन और देख लो बस। Monthly allowance of unemployment youth, तो अभी देखो ये स्टेट बड़ा अच्छा है, बेरोजगार लोग जो हैं उनको मंथली अलायंस दिया जाएगा। छब्बीस जनवरी दो हज़ार तेईस को भूपेश बघेल ने कहा है कि जो अनएम्प्लॉयड यंगस्टर हैं उनको मंथली अलाउंस दिया जाएगा। कितना पैसा दिया जाएगा खोज के हमको बताना, ठीक। चलें, सी ई ओ बनाए गए हैं हैंस सुमेशर, हैंस सुमे सुमाकर, सुमाकर जो है यूनिलीवर, हिंदुस्तान यूनिलीवर, ये सब आप देखते हैं है ना, टूथपेस्ट और साबुन में लिखा रहता है, उसके बनाए गए हैं। अब देखिएगा तो अब who has been recommended as the drug controller general of India D G C I by U P S C? तो यू पी एस सी ने इनको कहा है कि इनको ड्रग कंट्रोलर बनाना चाहिए। ये डॉक्टर राजीव सिंह रघुवंशी हैं। डॉक्टर राजीव सिंह रघुवंशी को ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया बनाना चाहिए, ऐसा इनको रिकमेंडेशन मिला है। हेड कोच कौन बनाए, कौन किस कंट्री के बनाए गए हैं? कौन? ग्राहम रीड को। ग्राहम रीड जो है ये बन गए हैं हेड हेड कोच, लेकिन ये हॉकी के बने हैं, ठीक है, हॉकी के बने हैं। तो Graham Reid Graham Reid team India के हॉकी टीम के हेड कोच बन गए हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम लोग अभी से ओलंपिक्स की तैयारी में लग चुके हैं, लगेंगे ये अगले साल है। Who has been the largest buyer of M S M E goods in दो हज़ार बाईस? तो एम एस एम ई का मतलब होता है छोटे छोटे लघु लघु उद्योग जो होते हैं, उनके सबसे बड़े बायर कौन बने हैं? उनके सबसे बड़े बायर जो है इंडियन डिफेंस बना है। इंडियन डिफेंस सबसे ज़्यादा रिक्रूटमेंट भी करता है। तो डिफेंस से याद आया हमको कि अगर लगता है कि यार डिफेंस में ही जाना है, ठीक है, चाहे आप कमीशन ऑफिसर बन के जाना चाहते हैं एफ कैट में, सी डी एस में, सी ए पी एफ में, या फिर आप नॉन कमीशन ऑफिसर बनना चाहते हैं जैसे I T B P, C I S F, बाकी असम राइफल का भी आता है, बी एस एफ, है ना, या फिर आप अग्निवीर में जाना चाहते हैं, या आपने अभी ट्वेल्थ पास किया और देश के लिए कुछ कर गुजरने का जज्बा है, तो हर एक एग्जाम की डिफेंस महापैक में तैयारी होती है। यहाँ पे हम आपको जी के और current affairs पढ़ाते हैं। यहाँ पे टेस्ट सीरीज़ होता है या टेस्ट सीरीज़ के साथ साथ ई बुक्स भी दिए जाते हैं। जो भी आपको तैयारी करना है उसके लिए आपको सब कुछ यहाँ मिलेगा। छः महीने का कोर्स लेते हो तो बाईस सौ निन्यानवे रुपये का करीबन ये पड़ता है। अगर आप अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के ऐप से लीजिएगा तो ऐप से लीजिए, वहाँ पे आपको सेवेंटी एट परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। कोड आपको यूज़ करना है वाई तीन सौ बत्तीस, वाई तीन सौ बत्तीस, ठीक। चलिए, तो अब यहाँ पे हम आपको एक काम देके जा रहे हैं, ये एक स्क्रीनशॉट आपको लेना है। देखिए जुपिटर का आईसी मिशन यानी जूसी मिशन इसको कहा गया है। उसके बाद आप देखेंगे स्टारशिप या बाकी मिशंस के बारे में यहाँ पे मेंशन है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये याद करके आइएगा, कल हम आपसे पूछेंगे। और कल का जो आठ बजे का current affairs का क्लास है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम नवंबर नवंबर दिसंबर और जनवरी तीन महीने के पूरे current affairs आपको रिवाइज करवा देंगे आपके एग्जाम के लिए, तो आपको कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं आके। हाँ, और जो इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे हैं, जो जे ई बनना चाहते हैं, जो ए ई बनना चाहते हैं, उनके लिए भी उनका तो पूरा जी के मतलब टोटल जी के और current affairs हम पढ़ा रहे हैं। एक बहुत प्यारा सा फाउंडेशन कोर्स लेकर आए हैं जो कि बहुत लंबा चलेगा, उसमें हिस्ट्री हिस्ट्री के तीस क्लासेस हैं, ठीक है। तो आपने क्या करना है, आपने जल्दी से वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट पे आप जैसे ऑल कोर्सेज में जाते हैं तो ऑल कोर्सेज में जब आप जाते हैं तो आप जाएंगे यहाँ पे सारे एग्जाम देखेंगे, आप गेट इंजीनियरिंग सेक्शन में जाएंगे।
S S C J E की आप तैयारी कर रहे हैं, ये मत सोचिए कि आराम से पढ़ेंगे देखा जाएगा, वैसे नहीं होता है। डिप्लोमा बीटेक आपने किया हुआ है सिविल, मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में, मान लीजिए सिविल में, तो सिविल में अगर आप देखेंगे तो नॉन टेक को लेकर आप परेशान होते हैं। नॉन टेक का आप देख लीजिए आप स्टडी प्लान, तो यहाँ पर हम ऐसे ग्यारह बजे क्लास लेते हैं इसका, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे हिस्ट्री का क्लास चल रहा है, आज दो तारीख है, आज हिस, आज तीन तारीख है, हिस्ट्री का आज वीकली रिवीजन चलेगा, ठीक है। हिस्ट्री का आज वीकली रिवीजन चलेगा, टेस्ट नंबर टू है। फिर चार दिन पढ़ेंगे फिर टेस्ट, फिर चार दिन पढ़ेंगे फिर टेस्ट, इस तरह से हिस्ट्री हिस्ट्री के आपके करीबन एक्स्ट्रा क्लासेस दिए हुए हैं तीस तक, है ना। तेईस तो ट्वेंटी थ्री तो आपके सब मतलब क्लास है, बाकी टेस्ट भी आपको दिया हुआ है यहाँ पे। उसी के बाद आप देखिएगा पॉलिटी का भी सेम तरीके से चलेगा, पॉलिटी का बाईस क्लास है, उसके बाद टेस्ट भी दिया गया है। हिस्ट्री, फिर ज्योग्राफी का, फिर इकोनॉमिक्स भी है इसमें, इकोनॉमिक्स भी हम पढ़ाएंगे इसमें। ये टोटल सिलेबस ये टोटल सिलेबस हम आपका कंप्लीट करवाएंगे और उसके बाद मिसलेनियस भी पढ़ाएंगे। जैसे हम आपको ये जीके पढ़ाने वाले हैं, वैसे ही आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको साइंस पढ़ाया जाएगा, फिर आपका रीजनिंग पढ़ाया जाएगा। तो काफ़ी बहुत ही विस्तार तरीके से आपका ये सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा। सिविल का है, मैं क्या वैसे ही आपका टेक का भी है, ठीक है। टेक में भी आप देखिएगा, टेक में भी आपको टोटल चीज़ यहाँ पर तीन टीचर हैं, आर के सर है, रजत सर है, प्रमोद सर है, हर एक सब्जेक्ट में, चाहे वो इलेक्ट्रिकल हो, मैकेनिकल हो या सिविल हो, ठीक है। यहाँ पे आपका सारा सिलेबस कंप्लीट करवा दिया जाएगा, बिल्कुल फाउंडेशन कोर्स, ये सोच के कि आप लोगों को कुछ नहीं आता है, ठीक है। तो आपने किसी में भी डिप्लोमा या बीटेक किया है सिविल, इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल में, तो आप जल्दी से इस कोर्स में आ जाइए। फाउंडेशन बैच है, कोड आपने यूज़ करना है वाई थ्री थ्री टू और अप्लाई कर देना है। और जैसे आप अप्लाई करते हैं तो ये एक साल का कोर्स है, बारह महीने का कोर्स है ssc je का, ये आपको मिल जाएगा सिर्फ चौबीस सौ चौदह रुपये में। और कोड आपको यूज़ करना है वाई तीन सौ बत्तीस, ताकि आपके आठ हज़ार आठ हज़ार एट्टी फोर रुपीज़ आपके बच जाएँ, ठीक है। तो ये ssc je का बैच है जिसको आप ले सकते हैं बहुत ईजिली। और जैसे डिफेंस के जो एस्पिरेंट हैं उन्होंने क्या करना है, तो गवर्नमेंट जॉब सेक्शन में आप डिफेंस में जाइए, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उस पर क्लिक कीजिए और उस पर क्लिक करके जैसे सी डी एस की तैयारी कर रहे हैं तो सिलेक्शन किट है सी डी एस का, है ना, तो सिलेक्शन किट में आप क्लिक कीजिए, ये जो है आपका बैच शुरू हो जाएगा आपका, ठीक है। सत्ताईस जनवरी से शुरू हो चुका है। मैं मेरी क्लासेस अभी नहीं लगी हैं इसमें, तो जल्दी मेरी क्लासेस भी लगेंगी और ट्वेंटी और two zero six nine rupees में आपको मिल जाएगा। मेरी क्लासेस मैं आप लोग का ही वेट कर रही हूँ, तो दो तीन दिन में जब आप लोग आ जाते हैं तो मंडे से मेरी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। तो thank you for the session.
हाँ, सी डी एस के अलावा अगर एफ कैट वगैरह बाकी एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं तो अब डिफेंस का बेस्ट तो यही है। जैसे एफ कैट का एम सी क्यू है, ये ग्यारह सौ रुपये में आपको M C Q booster batch मिल जाएगा। कोड आपको यूज़ करना है वाई तीन सौ बत्तीस। अगर सब कुछ चाहिए तो बेस्ट तो हमेशा आपको पता ही है महापैक होता है। मान लीजिए मैं छः महीने के लिए भी महापैक लूँ और कोड मैं यूज़ कर लूँ यहाँ पे वाई तीन सौ बत्तीस, तो ये महापैक जो है ये बेस्ट है, ठीक है। Y three three two use करने पे बाईस सौ निन्यानवे रुपये में आपको महापैक मिल जाएगा। फाइन। तो सेशन पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जल्दी से जल्दी ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि फ्री में भी बहुत सारा कंटेंट है। तो जब आप वॉक करते हैं, बैठे हुए हैं, टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो उसमें क्वेश्चन बनाते रहिएगा। Thank you for this session. कल मिलते हैं, कल तीन महीने के current affairs हम रिवाइज कर लेंगे। Thank you. Rajveer बदमाशी नहीं। जय हिंद।